Hello, my name is Riya Khanna and welcome to my channel English World आज में लेके चल रहे हूँ आपको अपने साथ एक घर में ताकि आप मेरे साथ सीख सके बहुत जादा वक्याबरी और कॉमन वक्याबरी घर के उपर तो चलिए स्टार्ट करते हैं शुरू करते हैं सबसे पहले दो कॉमन वोर्ड से जो घर के लिए यूज होते हैं यह हैं हाउस और होम दोनों ही वोर्ड घर के लिए यूज किये जाते हैं लेकिन इन में एक मेजर डिफरेंस है हाउस हम तब यूज करते हैं जब हम यह कहना चाहते हैं कि ये एक building है, ये एक मकान है, जहां पर लोग रहने के लिए यूज़ कर रहे हैं. तो एक मकान, एक building, जिसे लोग रहने के लिए यूज़ करें, उसे कहते हैं house. लेकिन अगर हम home की बात करें, home से हम बहुत ज़्यादा connected feel करते हैं. हम एक ऐसी जगह हैं जिसे हम कहते हैं घर, हम इसे मकान नहीं कहते हैं, हम कहते हैं ये मेरा घर है, हम ये नहीं कहते हैं, this is my house, हम ये कहते हैं, this is my home. ही कि यहां परलोग रहते हैं जिनसे हम प्यार करते बढ़ होता है जहाँ प्यार और क्यार है और हाउस प्राहने को खेशना है कि यह पसुर सी अपयार क्राइओ है तो यह प्लेटे ऐब इसे कहते हैं abode, for example, where is your abode, अगर हम इसको लिखने में यूज करें, written format में यूज करें, written language में यूज करें, तो हम जादा तर abode word का यूज करेंगे, so house, home and abode, अकसर अगर घर की बात की जाए, तो हमेशा देखने में आता है, या अगर आपने नोटिस किया होगा, कि जब हम घर लेने जाते हैं, तो अकसर हम ये चीजे देखते हैं, कि घर खुला है या नहीं, घर हवादार है या नहीं, घर में पूरी रोशनी, sunlight आ रही है नहीं, तो इ इस फ़र एक्जेंपल, हमारे नानी का जो घर था, वो बहुत ज़्यादा खुला था, उसमें कम से कम दस बारा कमरे थे, तो इतना खुला घर और बड़े घर को हम स्पेशिस कहते हैं, जिसमें बहुत ज़्यादा स्पेस हो, उसी तरह एक ऐसा घर जहां बहुत हवा हो, जह जाएं, और आप किसी प्रॉप्री डीलर को बोलें, कि इस हाउस इस नाट एरी, ये घर तो हवाधारी नहीं है, हवाधार नहीं है, इसका मतब यहाँ हवा का कोई सिस्टम ही नहीं है, ना कोई खिडकी है, ना कोई रोशन दान है, then you can say, इस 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 नाट एरी, एरी हाउस, एक और बोड बहुत कॉमन है, जो घर से जुड़ा है, अकसर आपने कुछ पुराने घरों में, या नॉर्मल कुछ घरों में आपने देखा होगा, दिवारों पर एक बिंडो टाइप इतनी सी बनी होती है, ये बिंडो का मकसद होता है, घर में फ्रेश एर लेके आना, या बहर के अंदर जो बासी एर, स्टेगनेंट हवा या फाउल स्मेल, गंदी स्मेल्स हैं, उनको बहर एकस्पेल करने के लिए, इस चीज का यूज होता है, इसको इंगलिश में बोलते है, वेंटिलेटर, जिसका मकसद होता है, फ्रेश एर अंदर लेके आना, और गंदी स्मे जरी हो, और वहां पर वेंटिलेटर्स हो, खिड़किया या वेंटिलेटर्स बहुत जरूरी होते हैं घरों के लिए, अब बढ़ते हैं गर की दिवारों की तरफ, दिवारों को इंगलिश में कहा जाता है, वाल्स, लेकिन वाल्स के उपर क्या यूज किया जाता है, मतलब किस तरह से डेकुरेट किया जाता है या वो बत लगाया किया जाता उनको समूथ करने के लिए कि दिवारओं पर अपसर लगाया जाता है थि प्लास्टर प्लास्टर बना हो ता है रेतö सिमेंट क спрос लाइम, चुना, या वाटर से. इन सब का मिक्श्र जो है बना कर दिवारों को स्मूथ करने के लिए लगाया जाता है और जब यह ड्राय हो जाता है जब यह सूख जाता है तो इसके उपर आप वाइटवाश यह पेंट करा सकते हैं. इन्हें दिवारों के अगर हम बात करें तो अकसर आपने देखा होगा कि कई बार घर की दिवारों के उपर कुछ नमी से आ जाती है, कुछ moisture से आ जाता है, ऐसा लगता है जैसे दिवार गीली है, हलका हलका सा पानी वहाँ फील होता है, तो ऐसी दिवार जहां पर आपको moisture लगे, नवी लगे, तो वहाँ पर हम कहते ह कि इस दिवार पर सलाब है इस सलाब और नमी को इंगलिश में बोलते हैं तो हम कह सिकते हैं there is a damp on the wall और इसी damp के वज़े से दिवार पर जो प्लास्टर होता है या पेंट होता है वो कई बार उखड़ जाता है जो मुझे बहुत बुरा लगता है दर्वाजों की तरफ अगर हम बात करें तो अक्सर आपने देखा होगा हर दर्वाजे हर खिड़की के ऊपर doors या windows के ऊपर कुछ चिटकनियां होती हैं जिससे आप उनको बंद कर सकते हैं अब चिटकनी को एंगलिश में क्या कहते हैं चिटकनी को कहते हैं बोल्ट यह इस तरह से भी बंद की जा सकती है या इस तरह से भी बंद की जा सकती है हर एक तरह के चिटकनी जो एक चोटी सी एक बार की तरह है एक बार की एक स्टिक की तरह है जो एक सॉकेट में जाके उस चीज़ को बन कर देती है चाहे वो खिडकी हो या दर्वाजा हो उसे कहते हैं बॉल्ट बॉल्ट यह होती है दर्वाजों या खिडकियों के उपर अब ह जुछ घर में घर दर्वाजे, के बॉटम पे डोर वे पे होती है। जहां से आप एंटर करते है यह एग्जेट करते हैं, दर्वाजे का एक रास्ता जहां जमीन पर बॉटम पे हल्कि सी अप देखेंगे एक छोटी सी स्टिप सी बनी होती है। Strip का मतलब floor से जैसे अगर ये floor है तो floor से हलका सा थोड़ा सा उंचे एक दहलीज बनाई जाती है वो कई बार wooden की हो सकती है, कई बार वो पत्थर की हो सकती है वो हलकी से थोड़ी सी दहलीज होती है, वो हर दर्वाजे के bottom पे बनाई जाती है और अकसर में बच्पन में उस दहलीज पे अड़कर बहुत बार गिरती थी उस दहलीज को इंगलिश में कहते हैं threshold threshold, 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 दहलीज, दहलीज याने की threshold कई घरों में आपने नोट किया होगा कि लोग धूप से बचने के लिए ताकि sunlight बहुत जादा ना आए या गर्मी बहुत जादा ना पड़े उससे बचने के लिए खिड़कियों के बाहर साइट पर घर की बाहर के तरफ से एक shades बनाते हैं वो अलग-अलग shapes के हो सकती हैं rectangular, triangular, square तो अलग-अलग shapes के shades बनाते हैं वो खास करके खिड़कियों के ऊपर होते हैं तो उनको हम बोलते हैं sun shades sun shades, sun shades बचाती हैं धूप से गर्मी से और धूप से protection करने के लिए घरों में अकसर sun shades बनाये जाते हैं दिवारों की अगर बात करें तो अकसर आपने कई घरों में नोटिस किया होगा कि दिवारों के अंदर एक छोटे-छोटे से खाने बने होते थे उन खानों में अकसर कुछ रखा जाता था मैंने बहुत सारी ऐसी पुरानी मुवीज देखी हैं जहां पर उन खानों में दिये या मोम मतिया जलाई जाते थी रात को अकसर जब रॉष्णी कम हो जाती है तो लोग वहाँ पर दिये जलाते थे ताकि रॉष्णी बढ़ सके तो उन खानों को हम इंग्लिश में बोलते हैं नीच इनको हम आले भी क्या सकते हैं खाने भी क्या सकते हैं इंग्लिश में हम इनको बोलते हैं नीच और कॉरिडॉर में अकसर पे बच्वन में बेंट बिंटन खेलती थी। कॉरिडॉर, बरामदा या आंगन यहां पर आप कुछ भी खेल सकते हैं, खुली जगह को एंजॉय कर सकते हैं तो घर में अकसर चीजों को स्टोर करने के लिए, कुछ लोग स्टोर रूम बनाते हैं, जो ग्राउंड फ्लोर पे बन सकते हैं, या बेसमेंट एरिया में बन सकते हैं लेकिन कई बार आपने देखा होगा कि घरों में चट जो होती है, कमरे की चट होती है, उससे डाउन सीरीं के तरफ, नीचे के तरफ एक और चट डालकर एक शेल्फ डालकर उस एरिया को बंद कर दिया जाता था और उसे बोलते हैं एटिक, ये भी एक तरह का एक स्टोर हम बोलते हैं, एटिक, कहीं लोगों के आपने घर में देखा होगा कि अंडर ग्राउंड कुछ स्टोर रूम्स बनाए जाते हैं, मतलब जो आपका ग्राउंड फ्लोर है उसके भी नीचे, बेस्मेंट में कहीं, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं तैखाने, तो इसको वाल्ट, वाल्ट, there is a वाल्ट in my house, मेरे घर में एक तैखाना है, तो किसे वी चीज को स्टोर करने के लिए, तीन तरह से घर में चीजे जो हैं, वो इस्तिमाल की जाती हैं, यह वो बनाते हैं एक स्टोर रूम, जो क्राउंड फ्लोर पे हो सकता है, यह वो बनाते हैं वाल् भालने के लिए, स्टोर करके रखने के लिए, दिवारों के अगर हम बात करें, तो दिवारों पर सलाव, नमी, धूल, मिटी, यह सब तो आपने देखा हुआ है, लेकिन मुझे जो सबसे जादा गंदा रगता है, वो है जाला, मकडी को कर अकसर आपने देखा हो, तो मकडी ना रखी जाए तो, कॉब वन, यानि की मकडी का जाना, घरों में एक बहुत काम की चीज होती है, जो होती है हमारी रसोई में, आपने अकसर देखा होगा, रसोई में धुआ या आग जब जलती है, तो बहुत आजा धुआ और ग्यास इकट्थी होती है, तो चिमनी क्या कर में हास करके चिमनी का बहुत जादा इंपौर्डरल्स होता है, कई लोग अपने घरों में एक जगा बनाते हैं, जहां पर वो आक जला सके, आउसी जगा जहां पर आघ जला सके, हाथ सीख सके, गर्मी फील कर सके, कोजी फील कर सके, उस जगा को कहते है हाーテ, यानिंकी फ्लोर फ्लोर पर खड़े होके ऊपर देखें तो हम कहते हैं सीलिंग जहां पर हमें पंखा दिखाई देता है इसलिए कहते हैं सीलिंग फैल इसे कमरे की अगर चट की बात करें तो वो बन जाएगी रूफ रूफ और अगर घर के सारी चटों की ऊपर बात करें तो हम कहेंगे टारस, टारस के जो चारो और, जो बनेरा बना होता है, उसे हम कहते हैं पारपिट, पारपिट, सो आपकी वक्याबरी कुछ इस तरह से है, फ्लोर, सीलिंग, रूफ, टारस, अन पारपिट, ताइम फॉर दी असाइनमेंट, आज का असाइनमें ये है कि आपको अपने हाउस के बार में, seven sentences comment box में type करके भेजने है, और मैं उसको करूँगी evaluate, ध्यान में रखेगा कि जब आप अपने sentences लेखें, seven sentences, तो आप ये सारी vocabulary का use जरूर करें, ताकि आप इस vocabulary की practice कर सकें, मैं इस assignment को evaluate करूँगी और मैं मिलूँगी आपको अपने next lesson में, till then you take care and stay blessed.